आप सभी को मेरा अपनाम हर्बल रैबिडेजन नेचर स्टेजन में आपका सागत है साथियों आज एक ऐसे प्लांट के चर्चा करेंगे जो कि पुरुसों और महिलाओं दोनों के लिए विशेश गुंडकारी है मुख्य रूप से पुरुसों की एक समश्या होती है जिसको हम प्रोस्टेट का बढ़ना प्रोस्टेट ग्लेंड का बढ़ना या प्रोस्टेट एनलार्जमेंट हो जाना और अगर इसको सही समय पे देखाना जाए तो प्रोस्टेट कैंसर भी हो जाता है और इनीशल में सिस्ट डवलप हो जाता है और बाद में धिर धिर ये एक प्रोस वैद्दो के अनुसार, उनके सुझावों के अनुसार ऐसा बताया जाता है, कि पुरानिक लिट्रेचर में भी ऐसा वर्णन है कि हमें बैठ कर ही त्वालेट जाना चाहिए, खड़े होकर मुत्र विसर्जन नहीं करना चाहिए, जो कि धिरे-धिरे प्रोस्टेट एनलर्जमे प्रोस्टेट एनलर्जमेंट के कारण या शरीर में गर्मी जादा हो जाता है, इसके सुन्दर येलो इस वाइट फ्लावर आप देख रहे हैं, इसको हम वरुन के नाम से जानते हैं, ट्रेटिवा नुर्बुला, क्यप्रिडिशी का ये प्लांट है, स्टेम कटिंग और सी में गर्मी जादा हो जाने के कारण, पेट में गर्मी होने के कारण पेशाब नहीं कर पाते हैं, और पेशाब करते समय जलन भी होती है, ऐसा स्टोन की समस्या हो तब भी होता है, और प्रोस्टेट के बढ़ने के कारण भी ऐसा होता है, तो पेशाब करने में समस्या है, या पेशा में जलन है या स्टोन की समच्चा है तो ऐसी समच्चा को दूर करने के लिए आप इसकी चाल का डिकॉक्षन बनाकर सेवन कीजिए चाल का डिकॉक्षन बनाकर जब आप सेवन करते हैं तो दिन में दो से तीन बार पांच ग्राम चाल ले लेजिए और उसका आटल डिसॉडर्स दूर्फ हो जाते हैं यूरोलीथीसस की समस्या हो वो दूर हो जाती है और अगर कहीं शरीर के अंदर क्योंकि ये क्या करता है लिवड़ड डिटॉक्सिफ किरेशन का कारे करता है बलड को प्यृटाइब करता है और हमारे नैच्रल सरीर में बलड़ प्रेंजिंग एक्टिविटीटी इस प्लान्ट की होती हैं डित्रो अगर ज्वाइंट में की समश्या हो इंफ्लामेशन की समश्य हो या फिर कहीं भी फंगल या बैक्टिर्या इंफेक्शन हो तो उसको दूर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं इसके सुंदर फ्लावर्स का paste बना कर inflammation को दूर करने के लिए लगा सकते हैं ruby facient का ये कारे करता है यह चहां आप apply करते हैं यह vasodilation करते हुए warmth को बढ़ाता है और pain prayer का ये कारे करता है Inflamation को दूर करता है इनी सुंदर flowers कांप Infusion बना कर स्यवन करते हैń तो बुखार को ठीक करने का कारे करता है इनका पेस्ट बना कर लगाएंगे तो घाव को भरने का भी कारे करता है और अगर फुंसी या फोडा हो गया हो तो उसको भी दूर करने का ये खारे करता है इसके क्योंकि फूल हर्मोसम में नहीं आते हैं अभी अप्रेल से लेकर मैज जोन तक flowers रहते हैं उसके बाद इनी से ग्रीन कलर का fruit बन जाता है और बाद में उसी से इसका प्रोपेगेशन किया जाता है maturity के बाद इसके पत्र का डि उनका उप्योग आयरुवेद युनानी हमोपैथी विभिन परकार के कंप्लिमेंट्री और अल्टरनेट्व थ्रैपीज में खूब उप्योग में आता है मित्रोव इसके flowers और इसके leaves का आप infusion बना कर सेवन करते हैं तो वह लिवर डिटॉक्सिफिकेशन का करे करते हैं और स्प्लीनो मिगैली जो डिसॉडर्स होता है जिसमें स्प्लीन बढ़ जाती है उसको भी ठीक करने का करे करते हैं यह स्प्लीनो मिगैली की जो समस्या है इसको हम पिलिया विर्धी कहते हैं ज्यादा मात्रा में दवाईयां एंटिबाटिक्स के खाने से होता है और उससे नि remediation में इसके flowers और इसके leaves का infusion बना कर हमें सिवन करना चाहिए मित्रो ये शरीर में पाए जाने वाले acetylcholine नाम के hormone का duration बढ़ाता है ये acetylcholine esterase को inhibit करता है जिसके कारण शरीर में acetylcholine का level बढ़ता है जो dementia और memory loss जैसे neuro degenerative disorders को remediation के लिए सही करने में अपनी भूमी का निभाता है साथ हो इसके कॉमल पत्र का आप सिर्का मिलाकर या विनेगर मिलाकर अपलाई करते हैं तो विभिन्य प्रकार के fungal disorders को दूर करने का कारे करता है सही करने का ये कारे करता है और wound healing में भी विशेश उपयोगिता इसकी होती है अगर आप इसके कॉमल पत्र और इसके फूल को healthy powder और coconut oil मिलाकर अपलाई करते हैं तो anti wrinkle, anti aging activity इसकी होती है dead skin को remove करने का भी ये कारे करता है इस plant का उपयोग आप विभिन्य प्रकार के urinogenital disorders के लिए digestive disorders को ठीक करने के लिए hormone के regulation के लिए और lactating mothers के लिए ये दुग्द वर्धन का भी कारे करता है इस परकार आप इसको अपने देनिक जीवन में इसके लाब उठा सकते हैं को आप conserve कर सकते हैं कटिंग के माध्यम से शीड के माध्यम से वरुन वर्ना इन सब नामों से इसको पूरे भारत में जाना जाता है जानकारी को share कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कल सुबह साथ 6 बज़े फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद परणाम नमस्कार